हेलो एवरीवन, तो आज के वीडियो में आप बात करने वाला हूँ demelan cream के ऊपर, ठीक है। इसको कुछ लोग demelan cream बोलते हैं, कुछ लोग डी मिलन बोलते हैं, तो इस वजह से इसके नेम बोले जाते हैं, बट मैं इसको demelan बोलने वाला हूँ। तो काफ़ी लोग सोचेंगे तू नेम बोलना नहीं आता, तेरे को प्रोनाउंस करना नहीं आता, तो इसलिए मैं पहले ही बता दूँ इस चीज़ को। तो आज के वीडियो में इसका कंप्लीट रिव्यू करेंगे। हो सकता है आपको ये डॉक्टर ने रिकमेंड की हो, या हो सकता है आप खुद से इसको लेना चाहते हो, लेने की सोच रहे हो। तो कंप्लीटली इसके बेनिफिट्स बताऊंगा और साइड इफेक्ट्स भी बताऊंगा। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दो। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। ओके, तो ये है demelan cream, आप देख सकते हो इस वजह से इसकी पैकेजिंग आ जाती है। अगर इसके प्राइस की बात करें तो 350 से लेके आपको 440 के आसपास इसका प्राइस देखने को मिल जाता है। प्राइस अप एंड डाउन होता रहता है, मार्केट में लेने जाओगे, मेडिकल पे लेने जाओगे तो हो सकता है कुछ ज़्यादा प्राइस ले, कुछ मेडिकल कम आपको डिस्काउंट में भी दे सकते हैं। अब इसमें मतलब कॉम्पोजिशन की बात करें, क्या इंग्रीडियंट्स आपको इसमें देखने को मिल जाते हैं। इसमें आपको टेन परसेंट में glycolic acid देखने को मिल जाता है, arbutin देखने को मिल जाता है फाइव परसेंट में, और kojic acid आपको इसमें टू परसेंट में देखने को मिल जाता है। जो भी वर्क करेंगे यही आपकी स्किन पे वर्क करेंगे। अब काफ़ी लोग ये भी सोच सकते हैं कि क्या ये स्टीरॉयड क्रीम है, क्या ये कॉम्पोजिशन जो है ये स्टीरॉयड कॉम्पोजिशन है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ना ये कोई क्रीम स्टीरॉयड क्रीम है, ना ये कोई कॉम्पोजिशन स्टीरॉइड्स है, ठीक है। कंप्लीटली इनके बेनिफिट्स मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले इसमें आया था glycolic acid टेन परसेंट में। ये क्या काम करता है, इसे हम ए एच ए बोलते हैं, ठीक है, अल्फा हाइड्रोक्सी एसिड। तो ये शुगर वगैरह से glycolic acid निकाला जाता है। अब ये क्या काम करता है, ये आपकी स्किन को एक्सफोलिएट करने का काम करता है। एक्सफोलिएट क्या होता है, आपकी जो स्किन की ऊपर की डेड स्किन है, डेड सेल्स है, उनको शेड करने का काम करता है। अब मान लो टैन वगैरह आपकी स्किन पे इकट्ठा हो गया, ठीक है, टैन आता कि आपने कभी फेस वॉश यूज़ नहीं किया, एक्सफोलिएट करने के लिए कुछ भी यूज़ नहीं किया आज तक, तो इसके कारण यहाँ पे आपके डेड सेल्स इकट्ठे होने लग जाते हैं, ब्लैक कलर की एक परत सी जमने लग जाती है स्किन की, तो उसको ये उतारने का काम करती है। अब जैसे धीरे धीरे आप इसको यूज़ करते जाओगे, नाइट में यूज़ करोगे, वो स्किन उतरती जाएगी आपकी। glycolic acid यही काम करता है। फिर आपको ब्राइटन स्किन, ग्लोइंग स्किन, इस तरह से आपकी स्किन साफ देखने को मिल जाती है और वो स्किन थोड़ी सॉफ्ट भी रहती है। जैसे कि ऊपर की स्किन उतर जाएगी, जो नीचे की स्किन रहेगी वो सॉफ्ट और साफ रहेगी। बट एक चीज़ और बता दूं मैं आपको, वो स्किन आपकी सेंसिटिव भी रहती है। फिर ऊपर वाली स्किन उतर जाती है, नीचे की जो साफ क्लियर स्किन आती है वो सेंसिटिव रहती है, उसकी आपको केयर भी अच्छे से करनी पड़ती है। केयर का मतलब रहता है कि आपको सनस्क्रीन लगाकर ही सन में जाना है, ऐसा नहीं कि बिना सनस्क्रीन यूज किए आप सन में जाओगे तो इससे आपकी स्किन फिर से टैन आ जाएगा, फिर से पिगमेंटेशन आ सकता है, आपकी स्किन डार्क काली पड़ सकती है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। ऐसा नहीं कि ये कोई स्टीरॉयड क्रीम आप सन में जाओगे तो पिगमेंटेशन आ जाएगी, नहीं। एक तो स्किन का रहता ही रहता है, अगर आपका कलर फेयर है तो आप सन में जा रहे हो, सन के एक्सपोजर के कारण हर चीज़ डार्क हो जाती है, चाहे आपके हैंड्स हो, चाहे आपकी स्किन हो, फेस हो, तो ये डार्क होने लग जाता है। तो इसलिए आपको सनस्क्रीन यूज़ करनी चाहिए। अब इसका मतलब ये भी नहीं है कि आपकी स्किन गोरी हो जाएगी, बहुत ज़्यादा मतलब साफ हो जाएगी इसको यूज़ करने के बाद। जैसा आपका बाय बर्थ कलर था, जो भी टोन रहता था आपकी स्किन का, या पहले जो टोन था, अब आपकी स्किन डार्कर की तरफ चली गई है तो वो टोन वापस आ जाएगा। इसका मतलब ये नहीं रहता कि आपकी स्किन ओवर ब्राइटन हो जाएगी या ओवर ग्लोइंग हो जाएगी, ये चीज़ बिल्कुल भी नहीं रहती।
अब जैसे मेरी स्किन का ये टोन है, अगर मेरी स्किन डार्क हो जाती है, टैन आ जाता है, तो ये टोन वापस आ जाएगा। ऐसा नहीं कि इससे और ज़्यादा ब्राइटन हो जाएगी, ये चीज़ नहीं हो सकती। सेकंड, इसके अंदर आपको arbutin देखने को मिल जाता है फाइव परसेंट में। ये क्या काम करता है, ये मेलानिन के प्रोडक्शन को मतलब डिक्रीज करता है, उसको रिड्यूस करता है एक तरीके से, जिससे क्या कि आपके मतलब स्किन का टोन धीरे धीरे लाइटन होने लग जाता है। जो पिगमेंटेशन मिलाज्मा आ रहा है उसमें भी आपको अच्छे रिजल्ट देखने को मिल जाते हैं। अब मेनली मेलानिन रहता क्या है, ये एक तो आपकी स्किन का कलर डिसाइड करेगा। अगर आपकी स्किन पर बहुत ज़्यादा मेलानिन प्रोड्यूस हो रहा है तो इसके कारण आपकी स्किन डार्क की तरफ जाने लग जाएगी। अगर इसका प्रोडक्शन कम हो रहा है तो आपकी स्किन ब्राइटन की तरफ रहेगी, ब्राइटन रहेगी। अब ये मेलानिन का प्रोडक्शन कुछ चीज़ों के कारण भी बढ़ जाता है, जैसे यूवी रेज आपकी स्किन पर पड़ रही है तो इसके कारण भी मेलानिन का प्रोडक्शन बढ़ जाता है, फिर आपको टैन वगैरह स्किन डार्कर की तरफ जाती हुई देखने को मिल जाती है। यही सब हैंड के साथ भी होता है, आपकी स्किन पे भी यही सेम चीज़ रहती है। तो अगर आप सन में जाते हो तो मेलानिन का प्रोडक्शन बढ़ जाता है, जिसके कारण आपकी स्किन का कलर डार्कर की तरफ जाने लग जाता है। तो इसलिए arbutin इसमें काफी अच्छे से वर्क कर जाता है, मेलानिन के प्रोडक्शन को रिड्यूस करेगा, मतलब उसके प्रोडक्शन को रोक के रखेगा, थोड़ा रोकेगा, रोकने का काम करेगा, ऐसा नहीं कि बिल्कुल बंद कर देगा, जिसके कारण क्या है कि रिड्यूस करेगा। ये चीज मैं आपको बोल रहा हूँ, रिड्यूस होने के कारण क्या आपकी स्किन का टोन धीरे धीरे लाइटन होने लग जाएगा। थर्ड, इसमें आपको kojic acid देखने को मिल जाता है टू परसेंट में। ये क्या काम करता है, ये आपकी स्किन को जैसे कि फोटो प्रोटेक्टिव यानी धूप से बचाता है, ठीक है, धूप से सन डैमेज जो आपकी स्किन पे हो जाता है, सन डैमेज से बचाता है आपकी स्किन को। और साथ में ये एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज भी रहती है इसके अंदर, जो आपकी स्किन को धीरे धीरे लाइटन करने का काम करेगा ये, ठीक है, काफ़ी अच्छा वर्क करता है उसमें। और अगर आपके dark spots वगैरह हो रहे हैं उनमें भी बहुत अच्छे से वर्क कर जाता है, पिगमेंटेशन मिलाज्मा हो रहा है उसमें भी अच्छे से वर्क कर जाता है। बट अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है तब आप इसको यूज़ करते हो तो हो सकता है आपको रेडनेस, इचिंग वगैरह भी देखने को मिल सकती है। तो इसलिए ध्यान रखना, अगर किसी की स्किन काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव रहती है उन पर कभी कभी kojic acid सूट नहीं करता, तो इसलिए इस चीज़ का ध्यान रखना। आपको कोई दिक्कत देखने को मिले तो आप इसका यूज़ करना बंद कर सकते हो, बाकी वैसे मेनली ये सूट कर ही जाता है। अब मैं आपको बता देता हूँ आपको इस क्रीम को कब और किस कंडीशन में यूज़ करना चाहिए। जैसे कि मान लो अगर आपके एक्ने वगैरह हो रखे थे, उसके जाने के बाद आपके dark spots रह गया, दाग धब्बे रह गए हैं, काले निशान रह गए आपके फेस पे, तो उस पर आप इसको यूज़ कर सकते हो। पिगमेंटेशन होने लगी है उस पर यूज़ कर सकते हो, मिलाज्मा हो रहा है उस पर यूज़ कर सकते हो। मेनली तो dark spots में बहुत अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे, बट मिलाज्मा पिगमेंटेशन में भी कुछ हद तक अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिल जाते हैं। या टैनिंग वगैरह हो रही है आपकी स्किन पे, स्किन डार्क हो गई है, उसमें अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिल जाते हैं। कोई एक्सफोलिएशन का काम भी करेगी और साथ में आपकी स्किन पे जैसे कि कोजी केयर हो गया, ये arbutin हो गया, ये पिगमेंटेशन को रोकने का काम भी करते हैं, तो इसलिए अच्छे रिजल्ट्स आपको देखने को मिल जाएंगे इन सब चीज़ों में। अब काफ़ी लोग सोचेंगे भैया इसके क्या एक्ने में भी रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे? नहीं, ये क्रीम बिल्कुल भी एक्ने के लिए नहीं बनाई गई, ओनली आपके जैसे कि dark spots, pigmentation, acne जाने के बाद वो हो गया उसके लिए बनाई गई है। ना ही कोई ब्लैक हेड्स में वर्क करेगी, ना ही कोई व्हाइट हेड्स में ये क्रीम वर्क करेगी। और ये क्रीम फ्रिकल्स वगैरह हो रहे हैं उसका, जैसे कि आपने कोई फ्रिकल्स का ट्रीटमेंट लिया है, फ्रिकल्स चले गए हैं, उसको मतलब अगेन से ना हो तब भी आपको ये यूज़ करने के लिए दे देते हैं, आपके फ्रिकल्स अगेन ना हो। बट ये मिलाज्मा, पिगमेंटेशन, फ्रिकल्स ये चीज़ है ना आपकी डाइट पे भी डिपेंड करती है।
ऊपर से तो आप लोग बहुत सारी क्रीम्स यूज़ कर लेते हो, काफ़ी लोगों को क्रीम यूज़ करते करते ही रिजल्ट्स मिलते हैं, यूज़ करना बंद कर दी फिर से उनको वही रिजल्ट सेम वापस से पिगमेंटेशन आ गई, टैनिंग आ गई। एक तो या तो सनस्क्रीन यूज़ नहीं करते, ये भी हो सकता है, और सेकंड रहता है आपकी डाइट अच्छी नहीं है, खाना पीना अच्छा नहीं है, इंटरनली बॉडी अच्छी नहीं है, जिसके कारण क्या है अगेन से पिगमेंटेशन आ जाती है। ऊपर से तो केयर कर रहे हो बट इंटरनली आपने केयर नहीं की, इसके कारण भी आपको दिक्कत देखने को मिल जाती है। तो इस बात का ध्यान रखना, ओनली क्रीम्स भी सही नहीं रहती, आपको क्रीम के साथ साथ में डाइट भी अच्छी रखनी है, फ्रूट्स, ग्रीन वेजिटेबल्स वगैरह आपको खानी है, स्वीट्स, जंक फूड बंद कर देने हैं बिल्कुल ही। अब इस क्रीम को आपको लगाना कैसे, ये चीज़ मैं आपको समझा देता हूँ। आपको हमेशा इसको नाइट में यूज़ करना, नाइट मुझे अच्छी लगती है, ठीक है, बेटर लगती है कि यूज़ करने के लिए। दिन में अगर घर में रहते हो तो यूज़ कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। नाइट में आपको फेस वॉश करने के बाद इस क्रीम को अपने फेस पे लगा लेना है। फेस वॉश करने के बाद अच्छे से अपने फेस को ड्राई कर लेना है, देन इस क्रीम को लेना है, थोड़ा थोड़ा आपको अपने फेस पे कंप्लीट लगाना है, लगा लेना। आइज़ बचा कर रखना, आइज़ पे यूज़ मत करना। यहाँ पे कंप्लीटली आपको यूज़ करनी है, कर सकते हो, ठीक है। अंडर आर्म्स पे यूज़ करने के लिए दी है वहाँ कर सकते हो, यहाँ पे यूज़ करने के लिए दी है, हैंड पे यूज़ करने के लिए दी है वहाँ यूज़ कर सकते हो। आप पे डिपेंड करता है कहाँ पे यूज़ करनी है आपको। बट इससे से आपको थोड़ी सी लेके थोड़ी थोड़ी मतलब लगा के कंप्लीटली मसल देना है आपको, ऐसा नहीं कि एक थिक लेयर लगा के छोड़नी है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना। कुछ लोग ओनली dark spots पे यूज़ करना चाहे तो ओनली dark spots पे भी यूज़ कर सकते हो, इस वे से भी यूज़ कर सकते हो। अब अगर किसी की ड्राई स्किन है तो ड्राई स्किन वाले इसको लगाने के बाद एक मॉइस्चराइजर यूज़ कर सकते हैं। मॉइस्चराइजर आप अपनी स्किन टाइप के हिसाब से कोई भी ले सकते हो। सनस्क्रीन आपको सन में जाने से पहले कंपलसरी हमेशा यूज़ करनी है स्किन टाइप के हिसाब से। अब इसके साइड इफेक्ट्स की बात करें तो क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। आपकी स्किन थोड़ी ड्राई होना, सेंसिटिव होगी आपकी स्किन, रेडनेस, इचिंग, इरिटेशन वगैरह भी कुछ लोगों को देखने को मिल सकती है। ऐसा देखने को मिले इरिटेशन वगैरह या बर्निंग कुछ ज़्यादा हो रही है, आप टॉलरेट ही नहीं कर पा रहे, तो आप इसको यूज़ करना बंद कर देना, ठीक है। आप डॉक्टर से कंसर्न कर सकते हो। या आपको बहुत ज़्यादा पीलिंग हो गया उसके कारण रेडनेस देखने को मिल रही है तो आप थोड़ा सा कोकोनट ऑयल या मॉइस्चराइजर अप्लाई कर सकते हो, जिससे कि अगेन से आपकी स्किन हील हो जाएगी, देन अगेन से आप इसको यूज़ करना स्टार्ट कर सकते हो। तो इसको यूज़ करने से पहले आप पैच टेस्ट कर सकते हो। कोई भी क्रीम का आपको पैच टेस्ट कर लेना चाहिए, खुद से यूज़ कर रहे हो कोई भी, तो उसको क्या है यहाँ पे या तो नेक पे या थोड़ी सी इस एरिया पे लगाकर छोड़ देना 24 आवर के लिए, देखना कि कोई रेडनेस इचिंग तो नहीं हो रही। अगर आपको कुछ देखने को मिलता है फिर आपकी स्किन पे वो सूट नहीं करेगी, इसका मतलब यही रहेगा, तो आपको उसको यूज़ नहीं करना चाहिए। तो बस आज के वीडियो में इतना ही था, कंप्लीटली मैंने आपको बता दिया क्रीम कैसे वर्क करती है, कैसे आपको यूज़ करना है इसको। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। इंस्टा फॉलो कर लेना, कोई queries रहती है तो आप मुझे यहाँ पे मैसेज करके पूछ सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।